हेलो फ्रेंड्स जिया कोकिंग ओनर में आपका बहुत-बहुत स्वागत है पीजा तो आपने बहुत बार खाए होंगे लेकिन आज हम बनाएंगे बिल्कुल न्यू स्टाइल में सूपर टेस्टी चीज से भरा हुआ उल्हड पीजा जो की बनाना बिल्कुल आसान है करेंगे उल्ड पीजा की स्टेफिंग इसके लिए मैंने लिया है एक पैन और उसमें डालेंगे एक चमज घी और यहां लिया कुछ वेज़िटेबिल्स यह बारी कटा हुआ पनीर पीली शिमला मिर्च लाल शिमला मिर्च और यह बारी कटी हुए प्याज अब यह गी गरम हो चुका है अब इसमें यह वेज़िस सारी डाल देंगे सबसे पहले डालेंगे कटा हुआ प्याज यह बारी कटीवी शिमला मिर्च हरी शिमला मिर्च लाल शिमला मिर्च और यह पीली शिमला मिर्च अब इन्हें एक मिनट के लिए पका लेंगे हमने यह यहां ज्यादगी का यूज नहीं किया है बस थोड़ी से एक चमच गी में ही इन्हें हम रोष्ट कर लेंगे ताकि इसमें अच्छा टेस्ट आ सके आप चाहे तो कच्छी वेजिस भी यूज कर सकते कुलड पीजा में लेकिन ऐसे पकी वेजिस का टेस्ट बहुत अच्छा आत अब इसके बाद में इसमें डालेंगे हम मसाले सबसे पहले डालेंगे हम इसमें आधा चमच नमाग आप अपने स्वादर असार इसे डाल सकते हैं अब इसके बाद में डालेंगे हम काली मिश का पाउडर आधा चमच काली मिश पाउडर डालेंगे अब इसे भी हम mix कर लेंगे अब इसके बाद मैं इस में डालेंगे हम bread के pieces ये मैंने दो bread ली थी उसके चोचोटे pieces कर लिए है अब इसे भी हम mix कर लेंगे फ्रेंट्स ध्यान रहे हैं bread के pieces सबसे last में डालने हैं और फिर ज्यादा नहीं पकाना है अब इसके बाद में डालेंगे हम एक चमच पीजा सोस और आधा चमच डालेंगे हम तंदूरी सोस ये देखिए इस तरह से इसके बाद में हम डालेंगे इस पे और गेनो और थोड़ा सा डालेंगे चिली फ्लेक्स अब इसके बाद में डालेंगे हम ये मेवनीज ये वाइट वाली मेवनीज इसमें डाल रहे हैं अब इन सब चीजों को हम मिक्स कर लेंगे ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल शानदार वाली स्टफिंग बनके रेडी हुई है ये आप देख सकते हैं बिल्कुल कलरफूल इस तरह से हम ये स्टफिंग रेडी कर लेंगे ये स्टफिंग हमने दो कुलर्ड के साब से बनाई है अब यहां कुलर्ड वीचा को बेक करने के लिए मैंने एक बरतन लिया है उसमें डाला है ये थोड़ा सा नमक ये मैंने मोटे तले वाला बरतन लिया है आप चाहे तो मोटे तले की कडाई भी ले सकते हैं और वन में भी आप इसे बेक कर सकते हैं अब इस नमक को चारो तरह फेला लेंगे हमें इतना बड़ा बरता लेना है कि दोनों कूलर या जितने भी कूलर आप बैक करेंगे वो उसमें अच्छे से रख सके अब इसके बाद में इसमें मैंने एक स्टेंड रखा है अब इसमें रखी एक प्लेट इस प्लेट पे हम कूलर को रख देंगे अब इसके बाद में हम इसे हम ढख देंगे गेस की फ्लेम को लो मीडियम रखना है जितन देर में हम कुलर तयार करेंगे उनकी स्टफिंग करेंगे उतनी देर में यह अच्छे से प्रिहिट हो जाएगा और यह मैंने लिया है कुलर इसे साप पाने से वोश करके सुखा लिया अब इस कूलर को हम स्टेफिंग करेंगे यह देखि हमारी स्टेफिंग बिलकुर रेडी है अब इसको लड़को लेके हम चम्मच से स्टफिंग कर लेंगे पहले इसमें दो चम्मच हम इसमें ये स्टफिंग डाल रहे हैं और छोटी चम्मच से इसे अच्छे से प्रेस करके सेट कर लेंगे अब इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी मेवनिस डाल देंगे अब इस पे हम डालेंगे थोड़ा सा यह mozarela चीज यह हम इस kulad pizza की बीच की लेयर बना रहे हैं इसके बाद डालेंगे टोमेटो केचप अब पापस से इस में थोड़ी stuffing और डालेंगे यहां इस topping को अच्छे से इस kulad में फिल कर लेंगे हम यहां यह टोपिंग अच्छे सिर्फ पूरे उपर की लेर तक हम लगानी है जमस्स से चारो तरफ अच्छे से इसे फेला लेंगे अब इसके बाद इसमें डालेंगे हम मेंवनीज यह चारो तरफ अच्छे से इस पर डाल देंगे और इसके बाद में इस पर डालेंगे हम टॉमेटो केचप टॉमेटो केचप से थोड़ा अच्छा सा खट्टा मिटा टेस्ट आ जाता है और अब डालेंगे इसमें पीजा का सबसे में इंगिडेंट मोजरेला चीज पीजा में अलग टेस्ट लाता है इसके बीना तो पीजा बनाना पूसीबल ही नहीं लगता है वो टेस्ट नहीं आता यदि हम बना भी लेंगे तो और आप मोजिरला चीज की जगे इस तरह से हमने कुलड की पूरी फिलिंग कर ली है और इसी तरह से हम दूसरे कुलड को भी ऐसे ही टॉपिंग फिल करके और चीज लगा के ऐसे तयार कर लेंगे यह हमने दोनों कुलड तयार कर लिए हैं अभी बेक होने के लिए बिल्कुल रेडी है अब ये बरतन जो हमने pre-heat होने के लिए रखा था वो preheat हो चुका है अब इसमें हम जो हमने ये कुलड तयार किये थे ये हम इसमें एक एक करके रखेंगे दोनों कुलड के हिसाब से ये बरतन बिल्कुल परफेक्ट है आप यदि ज्यादा कुलर तयार करते हैं ज्यादा कुलर एक साथ बनाते हैं तो आपको बरतन भी बड़ा लेना होगा अब इसे हम 8-10 मिनट तक बेग करेंगे यह देखिए बिल्कुल चीज अच्छे से मेल्ट होने लगा है और यह 10 मिनट हो चुके हैं कुलर पीजा बनके रेड़ी है अब इसे हम निकाल लेंगे फ्रेंड्स यह देखिए कितने शांदार वाले कुलर पीजा बनके तयार हुए हैं आप इन सारे टिप्स को और सारे इंगिजरेंस को यूज़ करके ऐसे कुलर पीजा आसानी से बना सकते हैं और यह सब को बहुत टेश्ट ही लगते हैं यदि आप इस तरह से कुलर पीजा बनाएंगे तो सब आपकी तारीफ करें भी ना नहीं रहेंगे और हर बार इसी तरह से यह कुलर पीजा बनाएंगे आप यदि आज की रेशिपिए आपको अच्छी लगी है